पहली जन्वरी अठारसोच चौरानवे उतरी कलकत्ता के इसी घर में एक सितारे का जन्व हुआ जिसने आगे चलकर भौतिक विज्ञान में नए आयाम इस्थापित किये और जिसका नाम हमेशा के लिए अलबर्ट आइंस्टाइन के नाम के साथ जुड़ गया इस बच्चे का नाम था सत्येंद्र नात बोस का पैत्रिक निवास जहां अब उनकी याद में एक प्रात्मिक स्कूल चलाया जाता है बोस ने पहले सामान्य स्कूल में और फिर हिंदु स्कूल में शिक्षा ग्रहन की उन्होंने अपनी आरंभिक परिक्षा 1909 में पास की स्कूल में एक बार उनके गणित शिक्षक उपेंद्र बक्षी ने गणित परिक्षा में 100 में 110 अंक दिये और भविश्यवानी की कि सत्येंद्र लैपलास और कोशी की तरह एक दिन महान गणितंग्य बनेंगे 1905 में सत्येंद्र सिर्फ 11 वर्ष के थे ये साल बंगाल के इतिहास में महतोपून था 16 अक्टूबर को लॉट करजन ने बंगाल विभाजन का एलान किया और पूरे बंगाल में विद्रोह किया भड़त थी कई नेता सलाखों के पीछे पहुंच गया इन सारी घटनाओं ने मासुम सत्येंद्र के दिलो दिमाग पर गहरा असर डाला स्कूल के बाद सत्येंद्रनाथ प्रेसिडेंसी कॉलेज गए जहां पहली बार उनकी मुलाकात मेखनाथ साहा ग्यानचंद्र घोश प्रशांथ चंद्र महाला नोबिस ग्यानेंद्रनाथ मुखरजी तथा निखिल रंजन सेन से हुई जो आजीवन उनके दोस्त बने रहे यहां उन्हें जगदीश चंद्र बोस तथा प्रफुल चंद्र रे जैसी महान हस्तियों से ज्ञान मिला 1913 में भौतिकी में सनातक की परिक्षा तथा 1915 में सन्योक्त गनित में सनातकूत्तर परिक्षा में उन्होंने सरुप्रथम स्थान प्राप्थ किया सनातकोत्तर का उनका अंकपत्र एक यादगार दस्तावेज बना अंतरिक्ष भौतिकी में कांतिकारी परिवर्तन लाने वाले उनके अभिनमित्र मेगनाद साहा को इस परिक्षा में दूसरा स्थान प्राप्थ हुआ 1914 में उनका विवाह उशा बाला देवी के साथ हुआ 1917 में सत्येंद्र नाथ तथा मेगनाद को कलकत्ता विश्वविद्याले के उपकुलपती सर आशुतोष मुखरजी ने नौनिर्मित युनिवर्सिटी कॉलेज अफ साइन्स में क्रम्शह, भौतिकी तथा व्यवाहारिक गणित का व्याख्याता नियुक्त किया वो दुनिया के पहले व्यक्ति थे, जिरोंने आइंस्टाइन के सापिक्ष्टा के सिध्धान्त का जर्मन से अंग्रेजी में रूपांतर किया कलकत्ता विश्वविद्याले ने इस रूपांतर को 1919 में एक पुस्तक का रूप दिया, जिसका शीर्षक था इस पुस्तक का परचय एतिहासिक था, जिसे प्रशान्त चंद्र महाला नोविस ने लिखा था बोस के विज्ञान पर प्रकाशित प्रारंभिक आलिखों में कुछ उनके मित्र मेगनात साहा के साथ 1918 से 1920 तक साजहा रूप से लिखे गए थे ब्रिटिश सरकार द्वारा गठित धाका विश्विद्याले का क्रिया कलाप 1921 में शुरू हो गया था उसी साल बोस ने धाका विश्विद्याले के भौतिक विज्ञान विभाग में रीडर के पतपर कारे करना आरंभ किया जबकि उनके मित्र ज्यानचंद्र घोश ने रसायन विज्ञान विभाग में पढ़ाना शुरू किया ये है धाका का वो घर जो उनका आवास था और जिसे अब तोड़ दिया गया है 19 सदी का अंत तथा 20 सदी का प्रारंभ भौतिक विज्ञान के लिए काफी उथल पुथल भरा रहा ब्लैक बॉडी विकिरण के गहराई से किये गए अध्ययन ने उल्चने बढ़ा दी ब्लैक बॉडी किसी भी उर्जा को अवशोशित कर लेता है जब आप किसी पडार्थ को गर्म करते हैं तो वो पहले लाल और फिर सफेद हो जाता है जब इसमें से रोशनी निकलती है तो उसमें इंद्रधनुश की तरह पराबर मात्रा में सभी रंगों का समावेश रहता है हर रंग में कुछ उर्जा होती है ये वक्ररेखा बताती है कि किस तरह रंगों के बीच उर्जा बटी होती है ये स्पेक्ट्रम है जब कोई पडार्थ गर्म होकर लाल हो जाता है तो उसमें से निकलने वाला प्रमुख रंग लाल होता है तापमान बढ़ाने पर रंग पराबैगनी की ओर परिवर्तित होता है समस्या है कि पारंपरिक सध्धान्त के अनुसार ब्लैक बॉडी को पराबैगनी छेत्र से अनंत उर्जा का विक्रण करना चाहिए निश्चित रूप से ये सध्धान्त अर्थ हीन है क्योंकि पराबैगनी छेत्र में प्रायोगिक वक्र रेखा दरसल नीचे की ओर चली जा रही है लिहाजा प्रियोग तथा परंपरा में सपष्ट विरोधा भास है उन्नीश्वी सदी के अंत में जर्मनी के मैक्स प्लैंक ने सिध्धान्त दिया जो इन प्रायोगिक वक्र रेखाओं की सही व्याख्या करता है इसमें प्रेणा के आधार पर अनुमान लगाया गया इसका पहला भाग पारंपरिक भौतिकी का है लेकिन दूसरा नहीं दूसरा भाग वक्र रेखा के नीचे जाने तथा पराबैगनी विनाश को बचाने की व्याख्या करता है सवाल था दूसरे भाग के भौतिकी की किस सिध्धान्त के अंतरगत व्याख्या की जाए प्लैंक के मुताबिक दूसरा भाग बताता है कि उर्जा को तब तक आउशोशित या निश्कासित नहीं किया जा सकता जब तक उसकी नियुनतम मात्रा ना हो जिसे क्वांटम कहते हैं इस प्रकार कोई पदार्थ एक उची इमारत के समान है अगर आप किसी बॉल को पहले माले तak फेकना चाहते हैं तो आपको नियुनतम उर्जा का इस्तेमाल करना होगा अन्य था ये पहले माले तक नहीं पहुँच पाएगा अगर आप उसे दूसरे माले तक फेकना चाहते हैं तो आपको दूगनी उर्चा खर्च करनी होगी इसी तरह आगे के उदारण है पाँचवे माले से गिरने वाले बॉल में पाँच गुना कम उर्चा होगी इस सामान्य उदारण के जरिए प्लैंक दूसरे भाग की व्याख्या करने में सफल हो सके क्वांटम क्रांती की दुशा में ये पहला कदम था 1905 में आइंस्टाइन ने इस क्रांती के दूसरे चरण से परिचे कराया प्लैंक सिध्धांत के एक बहतरेन विशलेशन में उन्होंने दिखाया कि प्रकाश के दूरी तै करने के माध्यम तरंग तथा छोटी गोलियों के समान कर दोनों हैं आज की तारीख में हम इन्हें फोटॉंस कहते हैं उन्होंने साबित किया कि ये तुरंत फोटो एलेक्टिक प्रभाव की सटीक व्याख्या करता है जब प्रकाश धातू पर पढ़ता है तो इलेक्ट्रॉंस का निश्कासन होता है उनकी संख्या प्रकाश की चमक पर निर्भर करती है जैसे जैसे प्रकाश नीला होता है उनकी उर्जा बढ़ती है पारंपरिक सिध्धान्त में इसकी व्याख्या नहीं थी प्रसिध तरंग करण दुविधता सिध्धान्त की ये शुरुवात थी आप इसे किस तरह देखते हैं? तरंगे बिखर कर विभिन आकार बनाने में मदद करती हैं जबकि कड नुकीले होते हैं तथा ऐसे आकार नहीं बनाते कुछ वैज्यानिकों ने तुरंट इंगित किया कि आइंस्टाइन की गोलियों के समान फोटॉन्स का सिध्धान्थ प्लैंक के सिध्धान्थ का पालन नहीं करता ये बात आइंस्टाइन के लिए चौकाने वाली थी जो गतिविधी प्लैंक के सिध्धान्थ का अनुसरण कर रही है वो उसका विरोध कैसे कर सकती थी? आइनस्टाइन के सिध्धान्त में ये खामी थी, इस खामी के कारण प्लैंक के नियम के संतोष जनक व्याख्या की कई कोशिशें हुई, स्वैम प्लैंक, डिबाई, आइनस्टाइन, पावली और आइनस्टाइन तथा एरनफेश्ट सभी ने नए सिध्धान्त प्रतिपादि ये थी भौतिक विज्ञान की इस्थ थी, जब बोस ने धाका विश्व विद्याले में भौतिकी पढ़ाना शुरू किया, शिक्षण में उन्हें भारी परिशानियों का सामना करना पड़ा, क्योंकि उन्होंने पाया कि ये सभी सिध्धान्त एक आधार भूत तार्किक अ जिसमें पहले भाग समेथ पूरा प्लैंक नियम, क्वांटम सिध्धान्त पर आधारित था, उन्होंने सिध्धान्त दिया कि फोटॉन गोलियों की तरह नहीं है, जैसी आइंस्टाइन ने कलपना की थी, बलकि काफी हर तक बिखरे हुए हैं, यानि उनकी गर्णा अलग त पत्रिका में छपने के लिए भेजा, लेकिन उन्होंने इसे अस्विकार कर दिया, तब उन्होंने इसे आइंस्टाइन को एक प्रावरण पत्र के साथ भेजा, जिसमें उन्होंने अपने शोध की व्याख्या की, और आइंस्टाइन से अपना शोध किसी पत्रिका में छप का अनुरोट किया, आइंस्टाइन इस शोध से इतने प्रभावित हुए कि उन्होंने स्वैम इस शोध का अनुवाद किया और इसे प्रसिद जर्मन पत्र का लाइट सेफ्ट फिव फिजिक में छपवाया, अपनी टिपड़ी में उन्होंने लिखा कि वो बोश के प्रतिपादित गड़ना के तरीके को बिहद महत्वपूर मानते हैं और वो भविश्य के शोधों में इस बात का उलेख करेंगे कि किस प्रकार बोश की गड़ना विधी, गैस के अनुकूल है और इस तरह गैसों के क्वांटम सिध्धान्त का आरंभ हुआ आइंस्टाइन की टिपणी से उत्साहित बोश 1924 में पेरिस के लिए जहाद से रवाना हुए जहां वो पूरे एक साल तक रहे मैडम क्यूरी ने इस आधार पर बोश को अपने साथ नहीं रखा कि उनके प्रयोक्षाला में कारे करने के लिहाद से फ्रेंच भाषा की उनकी जानकारी काफी कमजोर थी तब बोश ने 6 महिने तक प्रिंस मौरिस डी ब्रोगले के साथ काम किया जो प्रिंस लूई डी ब्रोगले के बड़े भाई थे उस वक्त वो अपने शाही घर के खाली पड़े अस्तबल में एक्सरे क्रिस्टल विज्ञान प्रयोक्षाला स्थापित कर रहे थे एक्सरे के क्रिस्टलिये पदार्थ पर पढ़ने से दोनों के बीच परसपर संबंध के आकलन को क्रिस्टल विज्ञान कहते हैं प्रोफेसर एसन बोस ने भारत में एक्सरे क्रिस्टल विज्ञान शोध में महत्वपूर्ण जोगदान दिया उन दिनों वैज्ञानिक शोध के लिए धानी कठा करना आसान काम नहीं था लहाजा उन्होंने धाका विश्विद्याले में यांतर की विभाग की मदद से अपने लिए स्वयम एक्सरे क्रिस्टल विज्ञान प्रियोगशाला बनाई और कैमरे तयार किये उन्होंने धाका विश्विद्याले में अपने प्रयोगों के विशलेशन के लिए कई कैमरे बनाए छे महिने बाद जब मैडम क्यूरी को इस बात का संतोश हो गया कि बोस पर्याप्थ फ्रेंच भाषा सीख चुके हैं तो बोस को पेरिस में उनके विश्व प्रसिद्ध रेडियम संस्थान में छे महिने तक काम करने का आउसर मिला इससे धाका लोटने पर बोस को रसायन शासर में महतपूर्ण शोध करने में मदद मिली एक साल बाद वो बर्लिन गए और नवंबर 1925 में आइंस्टाइन से पहली बार मुलाकात की आइंस्टाइन के साथ उन्होंने कई मुद्धों पर बात की और उस वक्त के कई प्रसिद्ध वैज्ञानिकों से उनकी मित्रता हो गई 1926 में वो ढाका लोटे और भौतिक विज्ञान विभाग में प्रोफेसर के तौर पर नियुक्त हो गए वापस लोटने पर उन्होंने भौतिक विज्ञान विभाग को मझबूत किया और एक X-ray crystal विज्ञान प्रेउकशाला स्थापित किया उन्होंने रसाइन विज्ञान विभाग में भी काम किया तथा 1943 तर कई आलेख लिखे उन्हें धाका विश्विद्याले का संकाय अध्यक्ष और फिर अध्यक्ष बनाया गया 1944 में वो भारतिये राष्ट्रिये विज्ञान कॉंग्रेस के अध्यक्ष बने 1945 में वो भौतिकी के खैरा प्रोफिसर के रूप में कलकत्ता विश्विद्याले लोटा है संगीत, चत्रकारी तथा साहित्य में उनकी गहनरुची थी कवी बिश्णुडे, प्रसिद्ध चत्रकार जामनी रॉय और प्रसिद्ध गायक दलीत कुमार रॉय उनके अभिनमित्रों में शामिल थे बोज की गर्णा विधी को समझने के लिए हम ये छोटी कटोरियां तथा दो समान दिखने वाले बॉल लेते हैं इन कटोरियों में हम बॉल को कितने तरह से सजा सकते हैं, मैं इन दोनों को एक में डाल सकता हूँ ये एक व्यवस्था है या फिर एक ये है ये दूसरी व्यवस्था है या फिर मैं इन्हें तीसरे में डाल सकता हूँ इस तरह तेन संभावित विकल्प हैं या मैं एक यहां डाल सकता हूँ और दूसरा वहां ये चोथी व्यवस्था है या एक यहां और दूसरा वहां, या फिर पहला इसमें और दूसरा उसमें, ये छटी व्यवस्था है, ये तीन कटोरियों में दो बॉल की छे संभावित व्यवस्थाएं हैं, लेकिन पारम परिक पदार्त इन बॉल की तरह नहीं है, उदारण के लिए अगर मैं इस कटोरी मे दो बॉल रखता हूं और उनकी स्थिती बदल देता हूं, तो ये एक नई व्यवस्था होगी, जैसा मैंने दिखाया कि सभी छे विकल्पों में बॉल की स्थिती बदल देने पर नई व्यवस्था बनेगी, सभी में दो विकल्पों की संभावना है, लेकिन बोस ने बताया कि प्लैंक के सिध्धान्द के अनुसार ये मानना पड़ेगा कि बॉल की इस्थिती बदल देने से नई व्यवस्था नहीं बनती है इसका क्या अर्थ है? इसका मतलब है कि आपको इन बॉल से अलग उदारन का पालन करना है ये पारंपरिक बॉल हैं लेकिन फोटॉन्स इन से अलग है अगर आप फोटॉन्स को इस तरह बदलते हैं तो नई व्यवस्था नहीं बनती इसका अर्थ क्या है? इसका मतलब ये है कि आप फोटॉन्स पर इस तरह निगाह नहीं रख सकते ये तभी संभव है जब फोटॉन्स के साथ किसी तरह का तरंग जुड़ा हुआ हो ताकि आप उसकी इस्थिती स्थानिये नहीं बना पाएं दो फोटॉन्स के तरंग एक दूसरे के साथ मिल जाते हैं लिहाजा आपको ये मालूम नहीं होता कि कोई खास फोटॉन कहां है यही बोस की सांखिकी का आधार है अब बोस की सांखिकी तथा फर्मी डिरेक्ट की सांखिकी में क्या फर्क है देखिए बोज की सांखिकी में आप किसी कटोरी में जितने बॉल चाहें रख सकते हैं. इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता. लेकिन फर्मी डिरेक्ट सांखिकी में एक कटोरी में एक से अधिक बॉल नहीं रखा जा सकता. जी हाँ फर्मी डिरेक्ट सांखिकी में किसी कटोरी में एक से अधिक बॉल नहीं रखा जा सकता चाहे वो फोटॉन्स, आयन्स, केयन्स, डबल्यू, जी या हिक्स हूँ लेकिन दूसरी ओर एक कटोरी में आप जितने चाहें बॉल रख सकते हैं ये बोस की सांखिकी है, यही कारण है कि जब आप अत्यंत निम्न तापमान पर ठंडा करते हैं तो वो सभी मिलकर एक पदार्थ बन जाते हैं, वो अपनी व्यक्तिगत पहचान खो देते हैं आप ये नहीं कह सकते, ये फला बॉल है, वो फला बॉल है, नहीं, उस स्थिती में सभी एक बॉल हैं सैक्डो हजारों मिलकर एक बन जाते हैं, और इसी स्थिती को बोस आइंस्टाइन कॉंडेंसेट कहते हैं कड़ों की सिर्फ दो स्थिती होती है जो पदार्थिया उर्जा बनाती है बोसॉंस जैसे फोटॉंस, पायॉंस, केउंस, डबल्यू, जी, हेलियम, अडू इत्यादी और फर्मियॉंस जैसे प्रोटॉंस, निूट्रॉं, क्वाक्स, एलेक्टॉंस, म्यॉंस आदी 1924 के बाद से दिये जाने वाले अधिकतर नॉबल पुरसकारों का आधार बोस के किये हुए महत्वपूर्ण कारे थे अब चलते हैं मॉंबई के टाटा इंस्टीट अफ फंडामेंटल रिसर्च में जहांकि प्रयोगशालाओं में बोस आइस्टाइन कॉंडेंसेट, सूपर फ्लूइडिटी और सूपर कंड़क्टिविटी पर शोच चल रहे हैं TIFR के लेजर कोलिंग प्रयोगशाला में आपका स्वागत है, यह चुमकिये प्रभाग तथा शून्य चैंबर का क्षित्र है, जहां हम अनुओं की गति धीमिकर उनका अनुसरान करते हैं हला कि इस कारी के लिए हमें भारी भरकम प्रकाशिय उपकरण स्थापित करने की आवश्यक्ता होती है, इसके लिए हम उपकरणों पर लेजर लाइट देते हैं आप यहां जिन उपकरणों को देख रहे हैं जब हम उन्हें रोष्णी के प्रकार उनके केंद्र उनकी बारमबारिता इत्यादी के मताबिक डिजाइन करते हैं तो अणू इन रोष्णी को बेहद असरदार तरीके से अवशोशित कर लेते हैं इन में लेजर लाइट उत्पन होती है जिन्हें इन प्रकाशिय उपकरणों के जरिये भेजा जाता है उनकी बारमबारिता सुनिश्चित के जाती है जिसके बाद वो शूनिय चैंबर में जाते हैं और अड़ों के साथ मिलते हैं उन्हें ढकेलते हैं उनकी गति धीरे करते हैं और हम उनका अनुसरण करने में सफल होते हैं उन अड़ों के जरीए हम बोस आइंस्टाइन कॉंडेंसेट उत्पन्न करने में सफल होते हैं इस उपकरण को डाइल्यूशन रेफ्रिजिरेटर कहते हैं हम सुपर फ्लूइट हिलियम 4 के सिधांत का अनुसरण करते हैं आवेश के लिहाद से हिलियम 4 तटस् 2.1 केल्विन पर वो सुपर फ्लूइड में परिवर्तित हो जाता है सुपर फ्लूइड में ये परिवर्तन बोस कंडेंसेशन के कारण होता है बोस कंडेंसेशन पूरी स्टिंग मान्यता के साथ सिर्फ बोसोंस कड़ों के साथ होता है हम इसे तरल नाइट्रोजन के साथ केरामिक पदार्थों को शून्य से 190 डिगरी कम तक ठंडा करता है और फिर पूरी विवस्था में सूपर करेंट प्रवाहित करता है इलेक्ट्रॉन पहले जोड़ा बनाते हैं और फिर बोसोंस परिकठा होकर बोस आइंस्टाइन कॉंडेंसेट उत्पन्न करते हैं जो बिना क इसी प्रतिरोध के गतिशील होता है वो करेंट विशाल चुम्ब की एक शेत्र में प्रवावित होता है जिससे चुम्बग उतराते हैं 1960 में जब कर भौतिकी का मानत नमूना विक्सित किया जा रहा था तो एक समस्या सामने आई सिधान्त के मताबिक सभी कणों में ड्रव्यमान नहीं होना था लेकिन उस स्थिति में वो प्रकाष की गति से चलते थे और किसी ठोस पदार्थ का गठन नहीं होता है लिहाजा एक नए तरह के कड़ की आवश्यक्ता थी जो सभी कड़ों को द्रव्यमान देता था जिसे ब्रम्हांड का गठन होता और वो नया कड बोसॉन था इसका नाम एजिनबर्ग के पीटर हिक्स के नाम पर हिक्स बोसॉन रखा गया लंबे समय तक शोध के बाद हिक्स बोसॉन जुलाई दो हजार बारा में सर्न के विशाल हैड्रोन कोलाइडर में खोजा गया बोस ने दुनिया के कई हिस्सों का दौरा कर अपना शोध प्रस्तुत किया और भारत में कई राष्ट्रिये प्रयोक्षालाओं तथा संस्थानों के विकास में सक्रिय भागिदारी की ताकि देश में वैज्ञानिक अनुसंधान की मजबूत बुनियाद पढ़ सके वो कई राष्ट्रिये प्रयोक्षालाओं के अध्यक्ष तथा सलाहकार थे जैसे राष्ट्रिये भौतिक प्रयोक्षाला राष्ट्रिये कांच एवं सिरैमिक अनुसंधान संस्थान भारत के सांखिकी संस्थान साहा परमानु भौत की संस्थान, एशियाटिक सोसाइटी तथा कई अन्य बोस महान भारतिय कवी रविंद्रनाथ टैगोर से कई बार मिले टैगोर ने बंगाली भाशा में विज्ञान पर अपनी इकलोती पुस्तक विश्व परचय बोस को समर्पित की टैगोर से प्रेरित होकर उन्होंने 1948 में उत्तरी कलकत्ता में बंगी विज्ञान परिशत का गठन किया ताकि आम लोगों में बुनियादी विज्ञानिक ज्यान की जानकारी उनकी भाशा में दी जा सके आचारे बोस, 25 साल पहले बंग्ये विज्ञान परिशत के गठन के पीछे, आपका क्या उद्देश्य था? उस वक्त हम तुरंत स्वतंत्र हुए थे, लिहाजा हमने देश में विज्ञान की जानकारी फैलाने का निश्चे किया ताकि देश्वासी विज्ञान का योगदान समझ सके, वो विज्ञान और उद्द्योग की जरूरत समझ सके और अपने रोज मर्रे की जिन्दिगी में उनका इस्तिमाल कर सके, इस तरह शिक्षा की एक नई व्यवस्था पैदा हो सके मशहूर अभिनेता भानुवंत उपाध्याय तथा प्रमतेश बर्वा जो भारत की एक प्रमुक्त फिल्मी हस्ति थे, एस एन बोस के चात्र थे ये बुल्बुले थर्मो गैस के बुल्बुले हैं, ये धर्ती के अंदर से पैदा हो रहे हैं, इनकी गहराई हजारों फीट है, धर्ती के भीतर इस्थित विभिन गैसों के साथ हीलियम भी बहार आ रहा है सवाल ये है कि हीलियम का स्रोत क्या है, ये हीलियम कहां से आ रहा है, हे भगवान, इसका स्रोत धर्ती माता है, कई जगाहों पर धर्ती के भीतर से गैस निकलती है लेकिन प्राकरतिक गैसों का एक दशमलव आठ प्रतीशत हिस्सा हेलियम का होना रोमान्चक है ये एक इस्थिर गैस है तथा कई कारणों से प्रभावशाली है इसके कारण इस पानी में स्नान करने से मना ही नहीं है इस बात में कोई शक नहीं और ये दल्चस्प कहानी की शुरुवात है वैसाख महिने में समगर चटरजी तथा देबाशीश घोष इंगलेंड से कलकता आए समगर चटरजी के लिए ये दल्चस्प अनुभव था उन्होंने स्वैम कहा कि ये पूरा छेत्र हीलियम के उपर बसा हुआ है जैसा मैंने बताया कि जब तक ये प्राकरतिक गैस बॉम्बे पहुँचता है तब तक पूरा हीलियम गैस उड़ जाता है उन्होंने पाया कि यहां हीलियम गैस मौजूद है और इस तरह ये कहानी ये शुरू हुई 1954 में उन्हें पद्म विभूशन से सम्मानित किया गया उसी साल उन्हें राज्य सभा का सदस्य भी मरोनीत किया गया 1956 में कलकत्ता विश्व विद्याले से अवकाश प्राप्त करने के बाद उन्हें विश्व भारती का उपकुल्पती नियुक किया गया उन्हें सो अठावन में उन्हें रॉयल सोसाइटी लंदन का सदस्य चुना गया उन्हें सो उन्सट में उन्हें भौतिकी का राश्ट्रिय प्रोफेसर न्यूप किया गया उनका दफ्तर इंडियन एसोसियेशन फॉर दे कल्टिवेशन ऑफ साइंस में था बोस अपने परिवार, मित्रों तथा चात्रों के साथ बेहत साधारण जीवन व्यतीत करते थे उनका असीवा जन्म दिन धूम धाम से कई बच्चों और जानी मानी हस्तियों ने बनाया इसके अगले महिने उनका देहान्त हो गया इसके साथ ही विज्ञान की दुनिया में एक शून्य पैदा हो गया जिसे भरना मुश्किल था उनके समान में बंगलादेश में धाका विश्वविध्याले ने एक मींच्पन फॉत्षब गया जो न利क्राज म्यूजियम के साथ बोस सिंटर की स्थापना की, जिसमें अलबर्ट आइस्टाइन के साथ उनके प्रसिद पत्राचार के खत तथा कुछ व्यक्तिगत सामान रखे गए हैं। बंगलादेश के निर्वाण के पश्चा बंगलादेश सरकार ने प्रफसर बोस को अपने स्वतंत्रता संग्राम का मित्र बताया। उनकी मृत्यों के बाद भारत सरकार ने उनकी याद में कलकत्ता में सन बोस नेशनल सेंटर फॉर बेसिक साइंसेज इस्थापित किया। उनके परिवार ने उनके कई व्यक्तिकत सामान कलकत्ता में सन बोस नेशनल सेंटर फॉर बेसिक साइंसेज तथा बॉंगिय बिज्ञान परिशत को उपहार में दिये हैं। जीवन के आखरे दिनों में वो अकसर अंकों की लंबी स्ष्रिंखला की गणना करते थे। इसका अर्थ किसी की समझ में नहीं आया। वो न्यूटन की तरह एक अध्भुत दिमाग के मालिक थे और एक ऐसे यायावर थे जो गहरी सोच के समंदर में तनहा सफर करता रहा। करता रहा हूँ झाले हैं झाल झाल